गाइज आप भी अपने ola electric scooter के नोटिफिकेशन अपने मोबाइल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिए, पूरा डिटेल बाय डिटेल हम आपको बताने वाले हैं। यहाँ पर आपने देखे होंगे टेलीग्राम ग्रुप और ट्विटर के ऊपर बहुत सारे ऐसे स्क्रीनशॉट शेयर किए जा रहे हैं जहाँ पर move O S two point zero beta version update होने के बाद में, जैसे कि ओला का एक ऐप आया है ओला इलेक्ट्रिक, जिसको आप अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेते हैं तो आपके मोबाइल में यहाँ पर नोटिफिकेशन आ जाते हैं कि आपका ola electric scooter hundred percent charge है, डिस्चार्ज हो गया, हैंडल बार प्रॉपरली लॉक है कि नहीं है, या आपके ola electric scooter को कोई चोरी करना चाहता है, यहाँ पर बार बार रॉन्ग पिन इंटर करता है तो भी आपको नोटिफिकेशन शो होने वाला है। ये नोटिफिकेशन आपको अपने ola electric scooter से दूर होने पर भी चार किलोमीटर की दूरी तक आपको मिलने वाले हैं। तो पूरा स्टेप बाय स्टेप हम समझते हैं कि इसको कैसे यूज करेंगे। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पे जाना है, यहाँ पर आपको सर्च करना है ओला इलेक्ट्रिक। यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते ही आपको मिल जाएगा ओला इलेक्ट्रिक एप्लीकेशन। इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। फिलहाल ये बीटा वर्जन के ऊपर है। आपको अगर beta version move O S two point zero version नहीं मिला है स्कूटर में तो भी आप इसको यूज़ कर पाएंगे। एप्लीकेशन को ओपन करते ही आपको नीचे जाना है, यहाँ पर लॉगिन कर लेना है अपने उस नंबर से जिस नंबर से आपने अपना ola electric scooter ऑर्डर किया है। ब्लूटूथ को पेयर करने के लिए सबसे पहले जाना है अपने मोबाइल में, ब्लूटूथ को ओपन करना है, यहाँ पे सर्च करना है। सर्च में आपको ओला एस वन शो होगा। फिलहाल आपने ले रखा है ola s one pro, लेकिन आपको शो होने वाला है ओला एस वन। अगर आपके पास एस वन या s1 pro दोनों मॉडल है तो आपको दोनों में ही एस वन शो होने वाला है। यहाँ पर आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है और क्लिक करते ही आपके ola scooter के अंदर एक नोटिफिकेशन के थ्रू पासवर्ड जाएगा, वो आप अपने इस ब्लूटूथ वाले ऑप्शन में इसमें डालना पड़ेगा। डालते ही आपका ola scooter आपके मोबाइल से पेयर हो जाएगा, कनेक्ट हो जाएगा। आपका स्कूटर फुल चार्ज होगा तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा कि स्कूटर फुल चार्ज हो गया है। आप स्कूटर के हैंडल बार को फुल लेफ्ट साइड में करके यहाँ पे लॉक करते हैं तो वो हैंडल बार लॉक नहीं होता है। इसके लिए आपको चार इंच राइट साइड करके फिर लॉक करना होता है। अगर लॉक नहीं होता है तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा आपके मोबाइल के अंदर। यहाँ पे स्कूटर डिस्चार्ज होता है तो भी आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन आ जाता है कि आपका स्कूटर डिस्चार्ज है। कोई बार बार आपके स्कूटर के अंदर गलत पिन एंटर करता है तो आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन आ जाएगा इसका। यह कुछ फीचर है जो आप अपने मोबाइल में यूज़ कर सकते हैं। अब इन नोटिफिकेशन की बात तो हो गई, यहाँ पर एक छोटी सी बात और कर ले। यहाँ पर move O S two point zero beta version के अंदर जो फंक्शन मिलते हैं वो क्या आप यूज़ कर पाएंगे? बिल्कुल नहीं कर पाएंगे अगर आपने move O S two point zero beta version पे अपडेट नहीं कर रखा है तो। ओला आफ्टर टू वीक लगभग सभी यूज़र को बीटा वर्जन के ऊपर यहाँ पे move O S two point zero version देने वाला है, तो वेट कीजिएगा, आपको भी ये वर्जन मिल जाएगा, फिर आप यूज़ कर पाएंगे। लेकिन फिलहाल नोटिफिकेशन एंजॉय कर सकते हैं आप। उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करना। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ये बिल्कुल फ्री है। और मिलते हैं एक नए फ्रेश वीडियो के साथ जल्द ही।